Hey, good morning everyone, this is Puneet here. First polity के लेक्चर में हम लोग ने देखा था कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, ठीक है। तो उसमें हम लोग ने देखा था कि कॉन्स्टिट्यूशन एक फंडामेंटल एंड ऑर्गेनिक लॉ है, हमारा rule book of the law है, हमारा सुप्रीम लॉ है हमारे लैंड का। और कोई भी लॉ या कोई भी कस्टम जो कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो नहीं करता है सब स्क्रैप कर दिया जाता है, ख़त्म कर दिया जाता है। आज के आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा जो हमारे देश में GOVERNMENT का निर्माण किया गया उस GOVERNMENT के ऑर्गन क्या होते हैं, कितने ऑर्गन होते हैं उसके बारे में देखेंगे। और साथ ही साथ हम लोग एक, एक क्वेश्चन को देखेंगे कि what is constitutionalism क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ORGAN OF GOVERNMENT देखते हैं। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा जो GOVERNMENT बनाया गया है हमारे देश में उसके तीन ऑर्गन होते हैं। एक ऑर्गन को हम लोग लेजिस्लेटिव ऑर्गन बोलते हैं, दूसरे को एग्जीक्यूटिव ऑर्गन बोलते हैं और तीसरे को जुडिशरी जुडिशरी ऑर्गन बोलते हैं, ठीक है। लेजिस्लेटिव का मतलब होता है जो कानून बनाता है, इसीलिए इसे हम लोग आर्किटेक्ट बोलते हैं। एग्जीक्यूटिव का मतलब होता है जो कानून को पालन करवाता है, इसीलिए इसे इंजीनियर बोलते हैं। और जुडिशरी का काम होता है जजमेंट देना, जुडिशरी के अंडर आता है जितना भी सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट होते हैं ये सब आते हैं इसके अंडर में, ठीक है। अब रहा सबसे पहले लेजिस्लेटिव। लेजिस्लेटिव का काम होता है लॉ को बनाना। लेजिस्लेटिव हमारे देश में लॉ कौन बनाते हैं, कानून कौन बनाते हैं? तो आप देखे होंगे कि लोकसभा राज्यसभा में हमेशा बिल पास होते रहते हैं, कानून बनाए जाते हैं। तो लेजिस्लेटिव के अंदर आते हैं हमारे लोकसभा और राज्यसभा में जितने एमपी होते हैं वो आते हैं। साथ ही साथ स्टेट लेजिस्लेटिव में भी सीएम जो होते हैं, सीएम होते हैं और एमएलए होते हैं, और जो अपर हाउस होते हैं स्टेट लेजिस्लेटिव का, जिसे हम लोग कहते हैं ऐसे स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल बोलते हैं, वहाँ पर भी जो है वो अपर हाउस होते हैं, वहाँ पे भी कानून बनते हैं, बिल पास होते हैं, ठीक है। तो इसके अंतर्गत हमारे कितने आ गए, लोकसभा के एमपी, राज्यसभा के एमपी, उसी तरह स्टेट लेजिस्लेटिव के लेजिस्लेटिव असेंबली के एमएलए और लेजिस्लेटिव काउंसिल के एमएलसी जो होते हैं, ये सब जो हुए लेजिस्लेटिव ऑर्गन के मेंबर हुए, ठीक है। अब जो हुआ एग्जीक्यूटिव के अंडर कौन आते हैं, तो देखो जितने भी लेजिस्लेटिव में एम हम लोग ने अभी देखा है कि जितने भी मेंबर होते हैं लेजिस्लेटिव में, उसी लेजिस्लेटिव मेंबर में से कुछ को एग्जीक्यूटिव बना दिया जाता है। एग्जीक्यूटिव का मतलब ये हुआ कि जैसे आप जानते हैं कि लोकसभा में बहुत सारे एमपी होते हैं, लेकिन उनमें से कुछ एमपी को मंत्री बना दिया जाता है, उसे मिनिस्ट्री दे दिया जाता है कि ये लॉ मिनिस्ट्री हो गया, ये आपका डिफेंस मिनिस्ट्री हो गया, ये एजुकेशन मिनिस्ट्री हो गया। तो ये जित जिसको भी मिनिस्ट्री दिया जाता है ना, ये वो सब एग्जीक्यूटिव के अंदर आ जाते हैं, ठीक है। तो एग्जीक्यूटिव वो होंगे जो मंत्री होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सेंट्रल में ही मंत्री होता हो, आप जानते हैं कि स्टेट में भी सीएम होते हैं और सीएम के कुछ मंत्री होते हैं, तो वो सब एग्जीक्यूटिव के अंदर आ जाएंगे, ठीक है, ठीक है। और जुडिशियरी के अंदर मैंने बता ही दिया कि supreme court, high court, district court और जितने भी कोर्ट होते हैं वो सब जुडिशियरी के अंडर अंडर आते हैं और उनका काम होता है जजमेंट प्रोवाइड करना, ठीक है। ये तीनों ऑर्गेन जो होते हैं हमारे GOVERNMENT के, ये तीनों ऑर्गेन है लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशियरी, तीनों एक दूसरे से अलग होते हैं, ठीक है। क्योंकि हमारे कानून में लिखा गया है कि चेक एंड बैलेंस का सिस्टम है, सेपरेशन ऑफ पावर है, साथ ही साथ चेक एंड बैलेंस का सिस्टम है। इनमें से कोई भी अगर एक कोई काम करता है तो दूसरा उसे वॉच करते रहेगा, ठीक है, वॉच ही नहीं करेगा, अगर वो कोई गलत काम करता है तो उस पर एक्शन मिलेगा। एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हैं कि कोई भी बिल जो गवर्नमेंट लाती है अगर वो गलत रहेगा ना तो जुडिशरी उसे ख़त्म कर सकता है, क्योंकि अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन को अवॉइड बाय नहीं करेगा तो उसे जुडिशरी ख़त्म कर सकता है, ठीक है। तो चेक एंड बैलेंस का सिस्टम है, ये तीनों ऑर्गन एक दूसरे से अलग होते हैं, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि इस लेजिस्लेटिव के अंदर आते हैं यूनियन लेजिस्लेटर और एक आते हैं स्टेट लेजिस्लेचर, ठीक है। तो यूनियन लेजिस्लेचर का लेजिस्लेचर में कौन-कौन होते हैं, तो लोकसभा और राज्यसभा होते हैं। लोकसभा में 545 मेंबर होते हैं और राज्यसभा में 245 मेंबर होते हैं, ठीक है। तो लेजिस्लेटर, यूनियन लेजिस्लेटर में कितने कौन-कौन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा को हम लोग लोअर हाउस बोलते हैं, लोअर हाउस, लोअर हाउस और साथ ही साथ पॉपुलर हाउस भी बोलते हैं और हाउस ऑफ पीपल भी बोलते हैं। हाउस ऑफ पीपल इसीलिए बोलते हैं क्योंकि डायरेक्ट पीपल के द्वारा जो होता है लोकसभा के मेंबर का चुनाव किया जाता है। लोकसभा में जो 545 मेंबर होते हैं उसमें से five forty five, five forty three जो होते हैं इलेक्टेड होते हैं और दो नॉमिनेटेड होते हैं, ठीक है। अब ये नॉमिनेटेड जो दो मेंबर होते थे वो एंग्लो इंडियन होते थे। एंग्लो इंडियन का मतलब ये हुआ कि जो ब्रिटिशर्स थे अगर वो कुछ इंडिया में रह गए ना तो वो इंडिया में जो, जो ब्रिटिशर इंडिया में रह गए उसे इंडिया एंग्लो इंडियन हम लोग बोलते थे। उस मेंबर को नॉमिनेट किया जाता था, ठीक है। नॉमिनेट में कोई चुनाव नहीं होता है, इसे नॉमिनेट किया जाता है डायरेक्टली, ठीक है। तो 545 में 543 डायरेक्ट इलेक्शन के द्वारा एमपी का जो चुनाव लड़ते हैं उसके द्वारा इलेक्टेड रहते हैं और दो नॉमिनेटेड होते थे। लेकिन इस दो नॉमिनेटेड को रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक सौ चारवां अमेंडमेंट लाया था, जिसके द्वारा इस एंग्लो इंडियन का जो होता था, दो एंग्लो, एंग्लो इंडियन होता था हमारे लोकसभा में, इसको ख़त्म कर दिया, ठीक है। तो हम लोग को याद रखना है कि 104 अमेंडमेंट जो रिसेंटली हुआ था इसमें गवर्नमेंट ने क्या किया था। तो देखो इसमें गवर्नमेंट ने 104 अमेंडमेंट में किया कि जो एस टी एस टी होते हैं ना उनका रिजर्वेशन होता है, लोकसभा और राज्यसभा में कुछ सीटों पे उनका रिजर्वेशन होता है, ठीक है, जिसको एक्सटेंड कर दिया 10 साल के लिए। एक्चुअली 2020 में वो रिजर्वेशन ख़त्म हो रहा था तो मोदी गवर्नमेंट ने उसे 10 साल के लिए और बढ़ा दिया है, तो उसे 2030 तक कर दिया है। तो ध्यान रखना है कि 104 अमेंडमेंट में गवर्नमेंट ने क्या किया है, एस टी एस टी के लोकसभा और राज्यसभा में मेंबर के लिए जो रिजर्वेशन होते हैं उसे 10 साल के लिए और बढ़ा दिया है। और साथ ही साथ जो दो एंग्लो इंडियन नॉमिनेटेड होते थे लोकसभा में, इसको एक्सटेंड नहीं किया गवर्नमेंट ने, इसको ख़त्म ही कर दिया। एक्सटेंड नहीं किया तो दैट मीन्स वो 2020 में ख़त्म हो गया। तो अब ये हमारे लोकसभा में कोई भी दो नॉमिनेटेड मेंबर नहीं होंगे, ठीक है। जो अपर हाउस होते हैं जिसे हम लोग काउंसिल ऑफ स्टेट भी बोलते हैं, एक्चुअली काउंसिल ऑफ स्टेट इसीलिए बोला जाता है अपर हाउस, मतलब राज्यसभा को काउंसिल ऑफ स्टेट इसीलिए बोला जाता है क्योंकि ये स्टेट का रिप्रेजेंटेटिव होता है, ठीक है। क्योंकि स्टेट से बहुत सारे जो है एमपी यहाँ से चुन के आते हैं, इसीलिए इसे काउंसिल ऑफ स्टेट बोलते हैं। इसमें 245 मेंबर होते हैं, जिसमें से 233 जो होते हैं वो इलेक्टेड होते हैं। इसका इलेक्शन जो है वो डायरेक्टली हम लोग नहीं करते हैं, ठीक है, पीपल नहीं करते। इसका इलेक्टेड इलेक्शन जो होता है हम लोग आगे पढ़ेंगे कि ये इनडायरेक्टली इलेक्टेड होते हैं, और 12 जो होते हैं नॉमिनेटेड होते हैं, ठीक है। इसमें राज्यसभा में भी 12 जो होते हैं नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं। लेकिन इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये 12 नॉमिनेटेड मेंबर जो होते हैं, जिसे आप सुने होंगे देखे होंगे कि बहुत सारे हीरो हीरोइन को मतलब राज्यसभा में टिकट मिल जाता है, वो राज्यसभा के एमपी बन जाते हैं। जैसे रेखा का नाम सुने होंगे, जया बच्चन का नाम सुनेंगे, बहुत सारे ऐसे मेंबर हैं जो राज्यसभा में नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं। बहुत सारे खिलाड़ी भी है, सचिन तेंदुलकर, वो नॉमिनेटेड हुए थे। तो ये क्वेश्चन पूछता है कि ये जो 12 नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं इनके लिए सब्जेक्ट डिसाइड किया गया है कि चार एरिया का जो जिसके पास नॉलेज होगा ना उसी को इसमें नॉमिनेटेड किया जाएगा। तो वो सब्जेक्ट कौन कौन है? तो अगर किसी के पास आर्ट का स्पेशल नॉलेज हो, अगर आर्ट के क्षेत्र में उन्होंने बहुत बड़ा काम किया हो तो उसे नॉमिनेट किया जाता है राज्यसभा में एज ए एमपी, ताकि वो देश को उसके मुद्दे पे मतलब देश को आगे बढ़ाने में काम करेगा, ठीक है। साथ ही साथ साइंस का नॉलेज हो, सोशल सर्विसेज के क्षेत्र में उन्होंने बहुत बड़ा काम किया हो तो उनको भी राज्यसभा के एमपी के रूप में नॉमिनेट किया जा सकता है, और लिटरेचर का नॉलेज हो। तो ये ध्यान रखना है कि राज्यसभा में जो 12 नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं वो चार सब्जेक्ट जो है art, science, social services and literature, इस सब्जेक्ट का अगर किसी के पास डीपली नॉलेज होता है या इस क्षेत्र में बहुत बड़े काम किए रहते हैं तो उन्हें राज्यसभा के एमपी के रूप में नॉमिनेट किया जा सकता है, ठीक है। इसी तरह हम लोग देखते हैं कि ये हमारा यूनियन लेजिस्लेटर था जिसमें हम लोग ने लोकसभा और राज्यसभा के स्ट्रक्चर के बारे में देखा। अब हम लोग देखते हैं स्टेट लेजिस्लेचर के बारे में, ठीक है। जिस तरह से अपर जैसे हम लोग सेंट्रल में देखें, यूनियन लेजिस्लेटर में देखें, लोकसभा राज्यसभा होता है, उसी तरह हमारे स्टेट लेजिस्लेचर में मतलब हर एक स्टेट में भी एक होता है लेजिस्लेटिव असेंबली और एक होता है लेजिस्लेटिव काउंसिल, ठीक है। लेजिस्लेटिव असेंबली में जो चुने जाते हैं उसे एमएलए बोलते हैं और लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो चुने जाते हैं उसे एमएलसी बोलते हैं, ठीक है। Member of legislative assembly या मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, ठीक है। तो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली में जो होते हैं बहुत सभी मेंबर जो होते हैं इलेक्टेड होते हैं, एक जो होते हैं नॉमिनेटेड होते हैं, ठीक है, ये याद रखना है। और लेजिस्लेटिव काउंसिल जो कि अपर हाउस होते हैं, अपर हाउस होते हैं, उसमें भी कुछ मेंबर जो होते हैं वो नॉमिनेटेड होते हैं और बाकी मेंबर जो होते हैं इलेक्टेड एमएलसी होते हैं, ठीक है। तो यहाँ भी याद रखना है कि लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं ना, इसके लिए पांच सब्जेक्ट का डिसाइड किया गया है कि उसके क्षेत्र में अगर उसके पास डीपली नॉलेज होगा या उस क्षेत्र में बड़ा काम किया होगा तो उसे मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर बनाया जाएगा। तो इसमें कौन कौन है, तो सेम चार ऊपर वाला जो अभी हम लोगों ने राज्यसभा के लिए पढ़ा था, art, science, social services and literature, एक एक्स्ट्रा इसमें जुड़ जाता है कॉर्पोरेटिव सोसाइटी के क्षेत्र में अगर उन्होंने काम किया होगा तो उन्हें भी मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल में एज ए नॉमिनेटेड मेंबर नियुक्त किया जाएगा, ठीक है।
तो इस तरह से हम लोग ने देखा कि स्टेट लेजिस्लेचर में भी दो हाउस होते हैं, एक लेजिस्लेटिव असेंबली और एक लेजिस्लेटिव काउंसिल। इसमें भी कुछ नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं, ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। एक मैंने बहुत ही अच्छा यहाँ एक ड्राइंग किया है, इसको ध्यान से देखिए, ठीक है। ये हमारे यूनियन लेजिस्लेटिव के बारे में बताया गया है। एक मैंने डमी बनाया है, एक पुतला बनाया है, जिसमें मैंने ये जो पेट है इसका पेट को लो, लो, लोकसभा दिखाया है और जो इसका हेड है सर को इसको मैंने राज्यसभा दिखाया है। आप देख सकते हैं कि लोकसभा में 545 मेंबर है और राज्यसभा में 245 मेंबर है। और ये ध्यान से देखिए, इसमें से कुछ पार्ट को मैंने शेडेड किया है, इसे मैंने मतलब हाँ अलग से मतलब इसे शेडेड कर दिया इस रीजन को। और इस रीजन को हम लोगों ने क्या बनाया है, C O M, council of minister, मतलब इसको मंत्री मैंने बनाया है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का मतलब यही हुआ कि ये सी ओ एफ में मंत्री सब है ये सब, ठीक है। तो आप इसमें देख रहे होंगे कि इसी लोकसभा और राज्यसभा में कुछ मेंबर को मिनिस्टर बना दिया जाता है, इसी को हम लोग एग्जीक्यूटिव बोलते हैं। तो अभी हम लोग ने जो पढ़ा था कि ORGAN OF GOVERNMENT में जो होते हैं लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशियरी, उसका ये एक ड्रॉ कर सकते हैं आप, ठीक है। हम लोग अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जिसमें हम लोग ने देखा था, कल देखा था कॉन्स्टिट्यूशन क्या होते हैं, और आज, आज हम लोग देखेंगे कि व्हाट इज़ CONSTITUTIONALISM क्या होते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं कि व्हाट इज़ CONSTITUTIONALISM। तो आप देख सकते हैं कि CONSTITUTIONALISM का मतलब होता है process by which government provide services not exploitation. मतलब हुआ है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा एक ऐसे गवर्नमेंट का निर्माण करना, CONSTITUTIONALISM एक ऐसा प्रोसेस है जिसके द्वारा एक ऐसा गवर्नमेंट हो जो हमारे देश के लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड करे, न कि उसका शोषण करे, एक्सप्लॉयटेशन नहीं करे। गवर्नमेंट जो होगा वो जो होगा रिस्पॉन्सिबल होगा as well as people responsible. इसके बारे में मैं अभी बताता हूँ। तो CONSTITUTIONALISM का मीन्स क्या हुआ, a system having limited government. एक ऐसा गवर्नमेंट होना चाहिए जिसके पास लिमिटेड पावर हो, ठीक है। A government setup whose power are not arbitrary and unrestricted. मतलब एक ऐसा गवर्नमेंट नहीं होना चाहिए जो आर्बिट्री इन नेचर का हो, मतलब कि उससे बड़ा कुछ भी नहीं हो, और ना ही ऐसा होना चाहिए जो अनरिस्ट्रिक्टेड हो। रिस्ट्रिक्टेड मतलब हुआ कि जिसको हम रोक सके, ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो अब मतलब वो अपना मनमानी करे, क्योंकि अगर ऐसा करेगा तो बहुत सारे चीज़ों गलत कर सकता है। तो that means a system of limited government, system having limited government. इसका मतलब हुआ कि हमारे देश में कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब ये हुआ कि एक ऐसा गवर्नमेंट जो हमारे देश के लोगों के लिए अच्छा काम करे, भला करे, वो गलत इस्तेमाल नहीं करे अपने पावर का, और ना ही उसके पास इतना पावर हो कि वो उस पावर को कुछ लोगों में बांट करके और उसका मिसयूज करे, ठीक है। तो एक कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब ये हुआ कि एक लिमिटेड गवर्नमेंट होना, ठीक है, जिसके पास उतना पावर भी नहीं हो, ठीक है, जो क्योंकि हम लोग जानते हैं कि हमारे देश में जो सबसे बड़ा जो पावर दिया गया है वो हमारे लोगों के बीच में दिया गया है, वोटिंग का राइट दिया गया है, जिसके द्वारा वो किसी भी गवर्नमेंट को गिरा सकता है, ठीक है। इसीलिए हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब हुआ a system having limited government, ठीक है।
क्योंकि unlimited government concentrate all the power in few in hand, ठीक है। अगर अनलिमिटेड गवर्नमेंट हो जाता है जिसका पावर बहुत ज़्यादा हो जाए तो वो क्या करेंगे, अपने पावर को कुछ हाथों में बांट देंगे और उस पावर को क्या कर सकते हैं, करप्शन को बढ़ाने में, पावर को मिसयूज करेगा, इंक्रोचमेंट ऑफ द लिबर्टी, जो हम लोग को लिबर्टी मिला है that means fundamental rights सब जो मिला है उसको ख़त्म कर देगा, किसी को बोलने का भी आज़ादी नहीं होगा, ठीक है। तो अगर अनलिमिटेड गवर्नमेंट आ जाता है जिसके पास बहुत ज़्यादा पावर हो तो वो मिसयूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए CONSTITUTIONALISM का मतलब होता है कि एक सिस्टम हैविंग लिमिटेड गवर्नमेंट, जहाँ पे गवर्नमेंट के पास उतना ही पावर हो जो उसे यूटिलाइज करे, एक्सरसाइज करे पूरे देश में, देश के लोगों के हित में यूटिलाइज करे, ठीक है। अब रहा कि अगर हमारे देश में तो कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन भी इसीलिए बनाया गया है ताकि हमारे देश के लोगों की रक्षा किया जा सके, गवर्नमेंट भी उस कॉन्स्टिट्यूशन के रूल के अकॉर्डिंग काम करे, इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया। लेकिन क्या आपको लगता है क्या कौन भारत में कॉन्स्टिट्यूशन तो है, लेकिन क्या कॉन्स्टिट्यूशन ही रहने से, क्या मात्र कॉन्स्टिट्यूशन के रहने से CONSTITUTIONALISM होगा? CONSTITUTIONALISM का मतलब हुआ क्या कॉन्स्टिट्यूशन होने से क्या लोगों के हित में गवर्नमेंट काम करेगा, ठीक है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि मिसयूज भी कर सकता है गवर्नमेंट अपने पावर का। तो इसके लिए हम लोग को क्या सब होना चाहिए, एक हमारे देश में CONSTITUTIONALISM हो, CONSTITUTIONALISM मतलब हो कि मतलब गवर्नमेंट जो हो अपने पावर का लोगों के भला के लिए काम करे, इसके लिए क्या सब होना ज़रूरी है। तो इसके लिए बहुत सारे चीज़ों का होना ज़रूरी है। जैसे यहाँ का जो गवर्नमेंट हो डेमोक्रेटिकली, डेमोक्रेटिकली यहाँ से चुना गया हो, ठीक है, एक मतलब डेमोक्रेसी के थ्रू जो हमारा गवर्नमेंट बना हो, इंडिपेंडेंट जुडिशियरी हो, हमारे देश में जुडिशियरी जो हो इंडिपेंडेंट हो, इंडिपेंडेंट हो, ताकि अगर गवर्नमेंट कुछ गलत काम करता है तो उसे रोक सके, ठीक है। नहीं समझ में आया। रिस्पॉन्सिबल मीडिया होना चाहिए, एक ऐसा मीडिया होना चाहिए जो मतलब गवर्नमेंट अगर कुछ गलती करता है तो उस पर तुरंत मतलब आवाज़ उठाए। सिविल सोसाइटी का होना ज़रूरी है, ठीक है। साथ ही साथ एक रिस्पॉन्सिबल अपोजिशन भी होना चाहिए, मतलब एक ऐसा अपोजिशन होना चाहिए जो गवर्नमेंट को गलत काम करने से रोक सके, ठीक है। ये सब होने से क्या होगा, तो हमारे देश में रूल ऑफ लॉ आएगा। हमारे देश में ये सब होने से क्या होगा, रूल ऑफ लॉ आएगा। रूल ऑफ लॉ का मतलब यही हुआ कि हमारे देश में जो लॉ होगा वो कानून के हिसाब से चलेगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ, CONSTITUTIONALISM मतलब होता है कि एक ऐसा गवर्नमेंट जो लोगों के हित में काम करे, उस गवर्नमेंट के पास अनलिमिटेड पावर नहीं हो, हैविंग ए लिमिटेड पावर हो, ठीक है। उस पावर, क्योंकि अगर अनलिमिटेड पावर होगा तो वो उसका मिसयूज कर सकता है। लेकिन CONSTITUTIONALISM होने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन के साथ साथ बहुत सारे चीज़ का होना ज़रूरी है, जैसे इंडिपेंडेंट जुडिशरी का होना ज़रूरी है, ठीक है, रिस्पॉन्सिबल मीडिया का होना ज़रूरी है, एक रिस्पॉन्सिबल अपोजिशन होना चाहिए, ठीक है, सिविल सोसाइटी का पार्टिसिपेशन होना चाहिए। ये सब अगर होगा ना तो हमारे देश में CONSTITUTIONALISM होगा, ठीक है। और CONSTITUTIONALISM होगा तो रूल ऑफ लॉ होगा, मतलब रूल के अकॉर्डिंग सब लॉ सब चलेगा, ठीक है।
कह रहा है कि also to ensure constitutionalism, constitution को, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को इंश्योर करने के लिए separation of power is must. कह रहा है कि सेपरेशन ऑफ पावर का होना बहुत ज़रूरी है। तो आप ये बात जानते ही हैं कि अभी मैंने जस्ट बताया है कि हमारे देश में सेपरेशन ऑफ पावर है, ठीक है। यहाँ पे जुडिशरी को इंडिपेंडेंट रखा गया है, लेजिस्लेटिव को अलग रखा गया है, एग्जीक्यूटिव को अलग रखा गया है, ठीक है। सेपरेशन ऑफ पावर होने से क्या होगा, चेक एंड बैलेंस। अगर कोई कानून GOVERNMENT ऐसा लाता है जो गलत होगा तो जुडिशियरी अगर इंडिपेंडेंट होगा ना तो उसे वो ख़त्म कर देगा। चेक एंड बैलेंस, जहाँ पे एक ऑर्गन अगर कोई काम करता है, ठीक है, मिसयूज करता है, तो अदर ऑर्गन उसे चेक करेगा, अदर टू ऑर्गन उसे चेक करेगा, तो चेक एंड बैलेंस बना रहता है। सेपरेशन ऑफ पावर होना ज़रूरी है कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म होने के लिए, ठीक है। Constitutionalism not only means that the government powers are responsibility as defined, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब ये नहीं हुआ कि केवल GOVERNMENT का पावर ही जो होगा वो डिफाइंड होगा, साथ ही साथ यहाँ के लोगों का जो पावर होगा ना वो भी मतलब यहाँ के लोग भी रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए। People's power and privilege are well defined. यहाँ के लोगों का जो उसे मिला है, प्रिविलेज मिला है, वहाँ जो अधिकार मिला है, साथ ही साथ उसका जो पावर है, ये सब उसको डिफाइंड होना चाहिए। साथ ही साथ वो जानकार होना चाहिए उस चीज़ का। वो मतलब जैसे हमारे देश में अगर सभी लोग कॉन्स्टिट्यूशन को जानेंगे, संविधान को जानेंगे, तो उसे पता रहेगा कि हमारे पास क्या पावर है, उस पावर को यूटिलाइज करके हम क्या सब कर सकते हैं। साथ ही साथ ये भी पता रहेगा उसे कि मुझे क्या सब प्रिविलेज मिला है, क्या सब अधिकार मिला है, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म होने के लिए ये सब चीज़ों का ज़रूरत था। तो अगर आप सिंपल लैंग्वेज में अगर पूरे को समरी के रूप में देखें तो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का मतलब ये हुआ, एक सिस्टम ऑफ GOVERNMENT, एक ऐसा GOVERNMENT होना चाहिए जो कि क्या हो, लिमिटेड पावर को एंजॉय करता हो, ठीक है, अनलिमिटेड नहीं होना चाहिए, अनरिस्ट्रिक्टेड नहीं होना चाहिए, ठीक है। लेकिन इसके लिए क्या सब होना मतलब ज़रूरी है, एक रिस्पॉन्सिबल मीडिया का होना ज़रूरी है, इंडिपेंडेंट जुडिशरी का होना ज़रूरी है, सेपरेशन ऑफ पावर होना ज़रूरी है, रिस्पॉन्सिबल अपोजिशन होना ज़रूरी है, साथ ही साथ यहाँ के लोग भी जो रिस्पॉन्सिबल हो और अपना पावर और प्रिविलेज दोनों को जानता हो, ठीक है। अगर हम लोग ग्राफ देखें कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म किस देश में सबसे अच्छा है, तो अगर अगर हम ग्राफ खींचेंगे ना कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म मतलब कि एक ऐसा देश जहाँ पे सब कुछ मतलब रूल के अकॉर्डिंग हो, रूल ऑफ लॉ हो, that means law जो लॉ के अकॉर्डिंग सब कुछ काम हो रहा हो, वहाँ के सरकार जो अपने देश के लोगों को शोषण नहीं कर रहा हो, तो हम लोग देखेंगे कि आई थिंक यूके यूएसए सब में रूल के अकॉर्डिंग सब कुछ होता है, तो उसे हम लोग ऊपर रखेंगे। इंडिया को ऊपर में मतलब सबसे ऊपर नहीं रखेंगे, थोड़ा सा नीचे रखेंगे, क्योंकि सब कोई भी देश ऐसा नहीं है जो थोड़ा सा पावर को एंजॉय नहीं करता है GOVERNMENT। इंडिया को उससे नीचे रखेंगे, चाइना को बीच में मिड में रख सकते हैं, क्योंकि वहाँ जो है रिस्ट्रिक्टेड है, मतलब GOVERNMENT के पास बहुत ज़्यादा पावर है, वो लोगों के मतलब आवाज़ सबको दबाता है। उस तरह पाकिस्तान को हम लोग लास्ट में रख सकते हैं, नॉर्थ कोरिया को पूरे लास्ट में रख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे GOVERNMENT जो है आर्बिट्रेरी नेचर है, वहाँ के GOVERNMENT जो है जो भी मन होता है वो कर सकता है, ठीक है।
तो इस तरह से हम लोग CONSTITUTIONALISM को डिफाइन कर सकते हैं, उसके बारे में लिख सकते हैं कि CONSTITUTIONALISM होने के लिए क्या सब ज़रूरी है, ठीक है। ये BPSC मेंस में क्वेश्चन पूछा गया था बहुत पहले, ठीक है। इस बार भी मतलब इस तरह के क्वेश्चन हमेशा पूछते ही रहते हैं। तो मैंने एक क्वेश्चन डिस्कस किया कि व्हाट इज़ कॉन्स्टिट्यूशन और व्हाट इज़ CONSTITUTIONALISM। साथ ही साथ मैंने कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा जो हमारा गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट के ऑर्गन के बारे में बताया कि क्या होता है जुडिशरी, क्या होता है लेजिस्लेटिव और क्या होता है एग्जीक्यूटिव। अगले लेक्चर में और हम पॉलिटी के बारे में देखेंगे। Thank you everyone.